नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूँ रजत देवगन। आज बाजार में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। ट्रेडर्स कॉशियस थे, साफ तौर पे पता लग रहा था क्योंकि ओपनिंग में ही हाई लगाने के बाद दिन भर वो लेवल्स नहीं नजर आए। दरअसल शुरुआत ठीक थी, अमेरिकन मार्केट से क्यूज बहुत ही तगड़े मिल गए थे तो उसके दम पे तेज खुल गए उन्नीस के लेवल पे, 19,507 का हाई भी लग गया, लेकिन शुरुआती टिक्स में ये हाई लगा था, उसके बाद दिन भर ये लेवल दिखाई दिया ही नहीं। कल के दिन के हाई को तो हम अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए। लेटर हाफ में मैक्सिमम डैमेज हुआ है। आज जाते जाते बाजार ऊपरी स्तरों पर एकदम से धड़ाम, क्योंकि बड़े बड़े नतीजे आने हैं, इन्फ्लेशन के फिगर्स आने, बाजार ये समझ के चल रहा था और उसका चलते एकदम से प्रॉफिट बुकिंग आज के सत्र में लेटर हाफ में बन गई। उन्नीस हज़ार तीन सौ इकसठ ये आज के दिन का लो लग गया। Nifty पे आज क्लोजिंग आई उन्नीस हज़ार तीन सौ चौरासी की, पचपन अंक क्लोज टू क्लोज गवाकर बंद हुए हैं। इसके अलावा Nifty बैंक 105 अंक हल्का होकर बंद हुआ है चौवालीस हज़ार छह सौ उनतालीस के लेवल पे और sensex पैंसठ हज़ार तीन सौ तिरानवे के लेवल पे हुआ है बंद, दो सौ तेईस अंक गवाकर। एडवांस डिक्लाइंस मात्र पंद्रह शेयर हरे निशान में, पैंतीस शेयर आज के सत्र में लाल निशान में बंद होकर आए हैं। लेकिन जो तेज हुआ आज बाजार पे वो था ओएनजीसी, शुरुआती सत्र में ही तेज हो गया था, उसके बाद दिन भर हमने अटेम्प्ट ही नहीं देखा इसमें, जो शुरुआती सत्र की तेजी थी उसको दोबारा से फॉलो अप बाइंग नहीं देखी। लगभग दो परसेंट के आसपास क्लोज टू क्लोज चला है। Eicher Motors, Nestle, Kotak, SBI Life, इन स्टॉक्स में हल्की खरीदारी होती हुई नजर आए। आयशर लोअर लेवल से पलट रहा था क्योंकि कंपनी का कहना है कि अगले पांच महीने में दो से तीन नई रॉयल एनफील्ड बाइक्स लॉन्च कर देंगे। इसके अलावा Nifty losers Adani Enterprises, Tata Motors, UltraTech, Infosys, Adani Port सब एक परसेंट सवा एक परसेंट धड़ाम हुए हैं। बिखरा बिखरा मार्केट था, लेकिन एफएनओ गेनर्स पे जो नंबर आया वो था एस्ट्रल लिमिटेड का, सवा तीन परसेंट तेज हुआ। एनएमडीसी कमाल कर रहा था आज के सत्र में, लेटर हाफ में बाइंग और उग्र हो गई, सवा तीन परसेंट चढ़ गया। पीईएल बहुत तगड़ी चाल थी आज, सवा तीन परसेंट ये उछला। ल्यूपिन तीन परसेंट चढ़ गया और इसके अलावा सन टीवी ढाई परसेंट चढ़ गया। लेकिन चाबुक चला है आज डेल्टा कॉर्प पे, ये शेयर लाइमलाइट में था बाजार खुलने से पहले ही, क्योंकि ओवरनाइट एक खबर ऐसी आई जिसने हड़कंप पैदा कर रखा था। ऑनलाइन गेमिंग, कसिनो और हॉर्स रेसिंग पर 28 परसेंट जीएसटी इंपोज कर दिया गया है सरकार द्वारा, और यह खबर आज डेल्टा कॉर्प के लिए साबित हो गई नेगेटिव। 23 परसेंट टूट गया स्टॉक। वायदा कारोबार पे जैसे ही खुला वैसे ही 10 परसेंट लोअर सर्किट लग गया, उसके बाद तो उभरा ही नहीं, निचले स्तरों से लगातार पिटता चला गया। आज के दिन 23 परसेंट धड़ाम हुआ है। इसके अलावा Lal Path Lab, L T I M, Gujarat Gas, A B F R L दो परसेंट सवा दो परसेंट टूटे हैं वायदा बाजार में। एल टी I am कल से Nifty का हिस्सा बन जाएगा, H D F C limited हो गया है आउट। PSU Banks में सबसे ज्यादा खरीदारी थी आज। पीएसबी छह परसेंट ऊपर, इंडियन बैंक चार परसेंट ऊपर, Central Bank, Bank of India, UCO Bank, PNB इन स्टॉक्स में तेजी थी, लेकिन कैप्चर करना मूव को बहुत मुश्किल था आज के सत्र में। सरकारी कंपनियां भी चढ़ी हैं, एनएमडीसी साढ़े तीन परसेंट चढ़ा है, ओएनजीसी, गेल, कॉनकॉर, एनएचपीसी में हल्की खरीदारी हुई है। फाइनेंशियल्स दिन भर कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में खरीदारी हुई है आज। श्रीराम फाइनेंस सवा दो परसेंट चढ़ा, H D F C M C दो परसेंट चढ़ा, चोला फाइनेंस डेढ़ परसेंट चढ़ गया, मुथूट फाइनेंस डेढ़ परसेंट चढ़ा है, SBI card, ICICI general insurance, ICICI Pru, Kotak bank जैसे स्ट्रक्चर्स पॉजिटिव थे।
हेल्थ केयर स्टॉक्स में कुछ चुनिंदा स्टॉक्स में आज दाव पॉजिटिव लगा। ल्यूपिन तीन परसेंट चढ़ा है। इसके अलावा सिंजीन कमाल कर रहा था, सवा दो परसेंट चढ़ा। बायोकॉन शुरुआती सत्र में एक्टिव हो गया था, फिर हिचकोले खाता रहा दिन भर, दो परसेंट चढ़ा close to close. Zydus Life, Glaxo, Glenmark, doctor Reddy, Sun Pharma में हल्की तेजी। IT stocks का आज प्रॉफिट बुकिंग का दिन था। एलटीआईएम कल से Nifty का हिस्सा जो बन रहा है उसमें आज ढाई परसेंट का नेगेटिव मूव था। एलटीटीएस भी सवा एक परसेंट टूटा, इन्फोसिस भी टूट गया आज। Coforge, HCL Tech, Persistent Tech, Mahindra सब नीचे बंद हुए हैं और टीसीएस और एचसीएल टेक के जो नतीजे हैं उनका एक बड़ा इंपैक्ट अब कल के बाजार में पड़ता हुआ नजर आएगा। प्राइवेट बैंक्स भी हल्के हुए। HDFC bank, IndusInd bank, Federal bank, Bandhan bank, City Union bank और एक्सिस बैंक में हल्की गिरावट के साथ हुआ कामकाज। मिड कैप गेनर्स की सूची है लंबी, लेकिन जो लाइमलाइट में है वो है डिफेंस कंपनियां। जेनटेक आज के सत्र में 20 परसेंट अपर सर्किट, मैसडॉक 9 परसेंट चढ़ गया, नेल्को 10 परसेंट ज्यादा चढ़ा है, मार्क्सन्स 9 परसेंट चढ़ा आज मिड कैप में। इसके अलावा भारत बिजली, साउथ इंडियन बैंक, सिरमा, इन स्टॉक्स में साढ़े सात परसेंट से आठ परसेंट ज्यादा का मूव आता हुआ नजर आया। एलगी इक्विपमेंट शुरुआती सत्र में तो बहुत तगड़ी चाल थी, फिर प्रॉफिट बुकिंग हो गई, सात परसेंट चढ़ा। एनसीसी दिन की ऊंचाइयां छूते छूते हुआ है बंद, साढ़े छह परसेंट का move. Ashoka Buildcon, JB chemical, Olectra, इन स्टॉक्स में छह परसेंट से साढ़े छह परसेंट का मूव बैठा और पेटीएम और पीबी फिनटेक दोनों ही कंपनियों के स्टॉक साढ़े पांच परसेंट से छह परसेंट उछल गए। अच्छी एक्टिविटी हो रही है पिछले कुछ दिनों में पेटीएम और पीबी फिनटेक के स्टॉक्स में। आईपीओ अपडेट में आज उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ खुला, 14 जुलाई तक खुला रहेगा। पहले ही दिन 4.28 टाइम सब्सक्राइब होता हुआ नजर आया है, तगड़े सब्सक्रिप्शन फिगर्स हैं। प्राइस बैंड तेईस रुपए से पच्चीस रुपए प्रति शेयर का रखा गया है, जिसके जरिए बैंक जुटा रहा है 500 करोड़ रुपए। ये फ्रेश इशू है। बाजार बंद होने के बाद देश की सबसे बड़ी IT company के नतीजे डिक्लेयर हुए हैं, टीसीएस के क्वार्टर वन रिजल्ट्स। हालांकि रिजल्ट्स मिक्स्ड हैं, इनफैक्ट, अ, थोड़े से सॉफ्ट साइड पे नतीजे हैं, लेकिन पहले आप नतीजे सुनिए। मुनाफे के फिगर जो है वो ग्यारह हजार चौहत्तर करोड़ रुपए आई है, ग्यारह हजार तीन सौ बानवे करोड़ से बढ़कर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अनुमान था दस हजार आठ सौ छियासठ करोड़ रुपए का। आय उनसठ हजार तीन सौ इक्यासी करोड़ रुपए रही है, उनसठ हजार एक सौ बासठ करोड़ रुपए से बढ़कर अनुमान था उनसठ हजार चार सौ पचास करोड़ रुपए का, तो थोड़ी सी आय अनुमान से कम रह गई। कामकाजी मुनाफा तेरह हजार सात सौ पचपन करोड़ रुपए रहा है वर्सेस चौदह हजार चार सौ अट्ठासी करोड़ रुपए, अनुमान था तेरह हजार नौ सौ बाईस करोड़ रुपए का, तो ये भी अनुमान से थोड़ा कम रह गया। और मार्जिन जो एक्सपेक्टेशन थी कि तेईस पॉइंट चार परसेंट के मार्जिन कंपनी रिपोर्ट करेगी, तेईस पॉइंट दो परसेंट ही कर पाई है, जो कि घटे हैं चौबीस पॉइंट पांच परसेंट से। तो मार्जिन पे एक्सपेक्टेड ही था कि इस बार डेंट पड़ता हुआ नजर आएगा। नौ रुपए प्रति शेयर के अंतरिम डिविडेंड का ऐलान किया। कंपनी का एट्रिशन रेट 17.8 परसेंट है, तो ये क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा है। 523 नए कर्मचारी जोड़े हैं, पिछले क्वार्टर में भी कम जोड़े थे, इस क्वार्टर में भी कम जोड़े हैं। कुल कर्मचारी संख्या छह लाख पंद्रह हजार तीन सौ अठारह है। अच्छा, प्रॉब्लम एरिया क्या है कि बीएफएसआई सेगमेंट से ग्रोथ में सुस्ती है, मात्र तीन परसेंट की ग्रोथ वाई वाई बेसिस पे दिखाई है बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज सेक्टर की। इसके अलावा नॉर्थ अमेरिका में मात्र 4.6 परसेंट की ग्रोथ है, यूरोप में 3.4 परसेंट की ग्रोथ है। यूके की ग्रोथ ठीक है, लेकिन नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में प्रॉब्लम है।
देखते हैं उसके बाद मैनेजमेंट कमेंट्री का क्या असर पड़ता है। लेकिन ओवरऑल अगर समरी करें रिजल्ट्स की तो मुनाफा अनुमान से थोड़ा बेहतर है, आय अनुमान से थोड़ी कम है, कामकाजी मुनाफा अनुमान से कम है। तो थोड़ा नेगेटिव साइड पे नतीजे ज़्यादा हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट नहीं है। बाजार पहले ही फैक्टर इन करके चल रहा है कि टीसीएस के नतीजे सुस्त आएंगे। असल खेल है मैनेजमेंट कमेंट्री का। अब आगे क्या होगा, कल है वीकली एक्सपायरी, बाजार तो कंसोलिडेट कर ही रहा है, एक दायरे में है और इस दायरे में बहुत स्ट्रॉन्ग उठापटक देखने को मिल रही है और एक्सपेक्टेड भी थी कि वोलेटिलिटी बढ़ेगी रिजल्ट सीजन में। नीचे 19,280, 19,300 का स्तर Nifty के लिए बहुत अहम है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। अभी तक ऊपर 19,500 का स्तर बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। कल बाजार खुलते ही IT sector focus में रह जाएगा, स्पेशली टीसीएस और एचसीएल टेक। उसके बाद कल विप्रो के भी नतीजे आने हैं तो वो स्टॉक भी फोकस में रहेगा। आज बाजार बंद होने के बाद जो भारत में और यूएस में इन्फ्लेशन के फिगर्स आएंगे वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इंपैक्ट डाल रहे हैं। इसके अलावा कल, अ, Nifty में बदलाव हो जाएंगे क्योंकि आज एचडीएफसी लिमिटेड का आखिरी, अ, सेशन था, आखिरी ट्रेडिंग दिन था, तो कल से एचडीएफसी लिमिटेड नाम की कोई कंपनी नहीं है। अब एचडीएफसी लिमिटेड के शेयर धारकों को एचडीएफसी बैंक के शेयर अलॉट हो जाएंगे। कल से Nifty में एलटीआईएम और sensex में जेएसडब्ल्यू स्टील शामिल होगा। लेकिन बाजार के एग्जैक्टली वो कौन से लेवल्स हैं जिसको देख के आप ट्रेड सेटअप कर सकते हो, ऊपर से इंटरनेशनल मार्केट के डेवलपमेंट, स्टॉक स्पेसिफिक खबरें, ऑप्शंस का डेटा, एफआईएस की एक्टिविटी, किस तरीके से एफआईएस पोजीशन बना रहे हैं इंडियन मार्केट पे। अ, ऐसे ही अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट्स चाहिए बाजार शुरू होने से पहले तो वो शेयर होते हैं biztak कम्युनिटी पेज पे, लेकिन एक्सेसिबल होते हैं सिर्फ प्रीमियम क्लाइंट्स को। जी हाँ, biztak ने तीन कैटेगरी के प्लान्स लॉन्च कर रखे हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम। कॉस्टिंग रखी गई है 159, 299 और 599 रुपीज़ पर मंथ। अ, ये तो फीचर है ही मार्केट न्यूज़ लेटर जो बाजार ओपनिंग से पहले आपको मिल जाता है। इसके अलावा अगर आप कोई भी सवाल पूछते हो लाइव चैट शोज के दौरान तो आपके सवालों को पहले प्रायोरिटी दी जाती है, उनको पहले एड्रेस किया जाता है। गोल्ड और प्लैटिनम हमारे हायर ग्रेड प्लान्स हैं जिसमें वीकली न्यूज़लेटर की सुविधा है और बिज चैट के माध्यम से biztak के एंकर्स और बाजार के एक्सपर्ट्स के साथ आप कनेक्ट भी हो सकते हो। स्पेशल शोज उसके लिए ऑर्गेनाइज होते हैं। और प्लैटिनम जो कि हमारा हाईएस्ट ग्रेड प्लान है उसमें तमाम फीचर्स तो मौजूद हैं ही, लेकिन साथ साथ पोर्टफोलियो डॉक्टर की सुविधा है। अगर तक का कोई भी इवेंट होता है तो एक्सक्लूसिव लाउंज एक्सेस आपको मिलता है और ऊपर से क्वार्टरली बेसिस पे वेबिनार में जुड़ने का मौका मिलता है, जिससे आपका इक्विटी लर्निंग कर्व बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। आपको बताया जाएगा कि टेक्निकली और फंडामेंटली बाजार पे कैसे अप्रोच करते हैं, वो बताएंगे बाजार के एक्सपर्ट्स। टेलीग्राम चैनल जरूर, अ, ज्वाइन कर लीजिए, अ, biztak का, और उस पर भी समय समय पर आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे अगर आप प्रीमियम क्लाइंट हैं तो। और 10 बजे का ऑप्शन ट्रेड भी है आपके काम का अगर आप डेरिवेटिव मार्केट में ट्रेड करते हैं तो। फिलहाल बाजार कंसोलिडेशन मोड पे है, लेकिन कभी कोई स्टॉक एकदम से टूटेगा नतीजों के चलते, कभी कोई स्टॉक में एकदम से स्पाइक अप देखने को मिलेगा, तो वोलेटिलिटी इस रेंज में भी बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो थोड़ा कॉशियस रहिए, हल्के रहिए बाजार पे, जिस भी कंपनियों के नतीजे अच्छे आएंगे उन पे बेट लगती हुई नजर आएगी। नमस्कार।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। biztak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।